चतिसगर में एक नीजी कंपणी के करमचारियों से भरी बस के खाई में गिरने से करीब 15 लोगों की मौत हो गई और एक दर्जन से जादा खायल हो गई दुर्ग अटनाद दुर्ग जिले में राइप और दुर्ग रोट पर कल रात हुई सड़क सफिसलने कराद बस एक चालिस फीट गहरी मरम मिट्टी के ख़दान के गढ़े में जा गिरी बता दें कि डिस्टली कंपणी के करमचारी काम के बाद ख़र लोट रहे दे राश्पती दुरौपदी मुर्मोर प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी और राज के मुख्यमंत्री विश्नु देव साय ने हादसे पर दुख जताया है चेटर्ज़ड के मुख्यमंत्री विश्नुदेव साय ने बताया कि घायलों के लाज का समूचित प्रबंदन किया गया है वहीं टीप्टी सेम विजशर्मा ने बताया कि दुरघतना का शिकार हुए लोग केटिया दिस्टलरी के मजदूर थे जो भी मामले में दोशी होंगे उनके ऊपर कड़ी कारवाई होगी तो वहीं के एडिया दिस्टलरी ने मिर्तकों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए और प्रतेक परिवार के एक सदस्य को नौकरी देने वह घायलों को पूरा खर्च उठाने की बात कही है सभी खायलों को एम्स, एपेक्स, ओम और अन्य अस्पतालों में भरती कराया गया है इदार कालेक्टर ने हाथसे की मजिस्ट्रेट जाच कराने के आदेश दिये हैं इंटर स्टेट डेपार्टमेंट लीड एजेंसी रोड सेफटी छक के चेर्मान, AIG, ट्राफिक संजेश शर्मा और उनकी टीम मौके पर हाथसे की जाच करेगी टीम बस, कंडिशन, लापरवाही और मानवियत रूटी को समेट कई बिंदों पर जाच करेगी देखे कल कुमहारी के पास एक बस दुरघटना हुई है जो की बड़ा दुखद है जिसमें बारा लोगों की मिर्ति हुई है और उतने ही करीब गहल हुए हैं और अभी हम गहलों से मिलके आ रहे हैं एम इसमें दस लोग एड्मिट हैं उनसे मिलके हमारा हैं और इस घट्टा में जो बाराल लोगों की मिर्ति हुई है उनके प्रति, उनके परिवार के प्रति समिजना हम बेक्ट करते हैं और उनके आत्मा को भगवान सांती दे यह भगवान से प्रात्ना है और जितने भी घायल है वो भी सिग्र स्वस्थ हो यह प्रभू से कामना करते हैं और इस घटना के प्रति हमारे देश के महामिम रास्पती महोदया उन्होंने भी सोजना ब्याटती है और हमारे देश के S.O.C. परधान मंत्री भी सोजना ब्याटती है और जो गायल है उनका बेहतर से बेहतर इलाज हो इसका सासन ख्याल कर रहा है और मेरी जानकारी के अनुसार कमपनी मिर्तक परिवार को 10 लाग मौजा दे रहा है और एक नोकरी भी देगा मिर्तक परिवार को